Hey guys, this is Monika Singh and welcome back to our channel. आज आपके लिए एक और नया lesson plan है कंप्यूटर साइंस के लिए, ठीक है। <clears throat> आपको ज़रूरत थी जो कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स हैं, तो उसी के लिए आपको ये अरेंज करवाया गया है कंप्यूटर का lesson plan. तो आज पहला lesson plan है। <clears throat> अगर आपने बाकी भी वीडियोस देखी हो तो आप जानते हैं कि सबसे पहले हम lesson plan के अंदर उसका इंट्रो देते हैं कि लेसन नंबर क्या है, कौन सी क्लास के लिए, स्कूल का name, date, subject and sub subject, ठीक है। उसके बाद में हमारा टॉपिक शुरू होता है। यहाँ हम टॉपिक लिखते हैं अपना, हिंदी में हम इसे प्रकरण कहते हैं। और सबसे पहला जो टॉपिक है फर्स्ट lesson plan का, वो है कंप्यूटर के प्रकार। आप कंप्यूटर के प्रकार के बारे में बताना चाह रहे हैं, ठीक। नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य आपके विषय पर आधारित होते हैं। विषय आपका पूरे साल चलने वाला है, तो ये ऑब्जेक्टिव भी पूरे साल चलते हैं, मतलब लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स हैं ये। और वैसे ही क्या करना है आपको, आपके जो ट्वेंटी lesson plan आप बनाओगे उसके अंदर भी आपको सेम रख सकते हो, है ना, सेम रह, रह सकते हैं सारे lesson plan, क्योंकि ये सभी आपको फॉलो करने हैं। तो ट्वेंटी lesson plan में आपका सब्जेक्ट तो चेंज नहीं हो रहा है, सिर्फ टॉपिक चेंज हो रहा है। तो सब्जेक्ट के लिए ये lesson plan, सॉरी, ये उद्देश्य होते हैं जो आपको ऐसे ही लिखने होते हैं। आप ट्वेंटी के ट्वेंटी lesson plan में सेम उद्देश्य लिख सकते हैं। लेकिन अगले की बात करें तो आगे आपका आता है विशिष्ट उद्देश्य, जो कि आपके प्रकरण या टॉपिक से संबंधित होता है। जैसे ही टॉपिक चेंज होगा नेक्स्ट lesson plan में, ये भी बदल जाएंगे। सामान्य उद्देश्य नहीं बदलेंगे, आप सेम रखिए उनको, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये आपको बदलने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये आपके टीचिंग पॉइंट पर रिलेट करते हैं। जैसा आप, जितने आपके टीचिंग पॉइंट हैं जो जो हैं उसी के अनुसार आपको विशेष उद्देश्य यहाँ बनाने होते हैं। आगे टीचिंग एड में आप जो भी चीज़ें यूज़ करेंगे बच्चों को समझाने के लिए, चार्ट, कोई इक्विपमेंट, कुछ भी, ठीक है, कोई भी मॉडल हो सकता है, वो सब टीचिंग एड के अंदर आते हैं। नेक्स्ट आपका प्रीवियस नॉलेज, तो हम यहाँ पर नॉर्मली लिख देते हैं, कोई भी टॉपिक हो उसी से रिलेट करके हम लिख देंगे कि बच्चा इसकी सामान्य जानकारी रखता है या रखते हैं, ठीक है। जिसकी हेल्प से हम प्रस्तावना प्रश्न शुरू करते हैं। प्रस्तावना प्रश्न आपके पूर्व ज्ञान पर आधारित हैं, ठीक है। हम मानकर चलते हैं ना बच्चों को बेसिक नॉलेज है, तो हमारे प्रस्तावना प्रश्न ये क्या करेंगे, आपको टॉपिक पर कनेक्ट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। और ये प्रश्न मैक्सिमम आप फाइव कर सकते हैं, मिनिमम थ्री या फोर कर सकते हैं, उससे कम नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग हो रही है lesson plan की। यहाँ जितने भी प्रश्न एक दूसरे से लिंक्ड होने चाहिए, ऐसा नहीं है एक प्रश्न कहीं से उठा लिया दूसरा कहीं से उठा लिया, इस प्रकार नहीं कर सकते, ठीक है। और लास्ट वाला क्वेश्चन ऐसा हो जो आपको आपके टॉपिक पर ले आए। लास्ट क्वेश्चन हम ये मानकर चलते हैं कि बच्चे को इसका आंसर नहीं आता होगा या वो ठीक से आंसर नहीं कर पाया है, जिसकी हेल्प से हम उद्देश्य कथन कहते हैं, हम बताते हैं कि आज हम क्या पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> अगर बच्चा यहाँ आंसर कर भी देता है, आपने मान के चले यहाँ आंसर नहीं किया, बट अगर लेसन प्लान पढ़ाते हुए उन्होंने आंसर कर दिया, फिर भी आपको होपलेस नहीं होना है। कुछ ऐसा नहीं सोचना है कि अरे ये तो हमने सोचा, ये तो बताया नहीं गया था कि यहाँ क्या करें, कुछ नहीं करना है, वैसे ही लेसन प्लान अपने आगे बढ़ाना है जैसे आपने सोचा है, ठीक है। बच्चा आंसर दे या ना दे, हालाँकि हम मानकर चलते हैं कि वो नहीं दे पाएगा। ओके, तो हमने उद्देश्य कथन में बताया कि हम आज इस, किसके बारे में पढ़ाने वाले हैं। छात्र ध्यानपूर्वक सुनते हैं और व्याख्यान विधि हो गई हमारी, ठीक है। अब देखें यहाँ पे जो कॉलम दिए गए हैं, ध्यान ध्यान दीजिएगा, यहाँ आपको टीचिंग पॉइंट लिखना है, कौन सा पॉइंट आप पढ़ाने वाले हो, यहाँ उद्देश्य लिखना है, हर एक पॉइंट का कोई ना कोई उद्देश्य है। यहाँ आपकी एक्टिविटी आएगी, यहाँ बच्चों की एक्टिविटी आएगी, यहाँ आप विधि या जो भी मेथड यूज़ कर रहे हैं और टीचिंग एड यूज़ कर रहे हैं, ब्लैक बोर्ड समरी शो करनी है तो आप इस कॉलम में शो करेंगे। यहाँ आपको मूल्यांकन प्रश्न करने होते हैं। मूल्यांकन प्रश्न का मतलब है पढ़ाने के बाद में कोई भी टीचिंग पॉइंट आप ये मूल्यांकन प्रश्न कर सकते हैं या एकदम लेसन प्लान के लास्ट में भी कर सकते हैं पढ़ाने के बाद। इनका काम ये है, ये जानना कि बच्चे को समझ में आया है या नहीं, ठीक है। <clears throat> हमने टीचिंग पॉइंट शुरू करने के लिए विकासात्मक प्रश्न किए, बच्चों ने आंसर किया, प्रश्नोत्तर विधि है, ठीक है। हमारा जो टीचिंग पॉइंट है वो है कंप्यूटर के प्रकार। अभी जो कंप्यूटर के प्रकार लिखा गया है, आप चाहें तो यहाँ अध्यापक कथन या छात्र अध्यापक का कथन इस तरीके से लिखेंगे, यहाँ इसके सामने भी लिख सकते हैं। और पीछे जो विकासात्मक प्रश्न आपने लिखा हुआ था, मतलब इसी से संबंधित कंप्यूटर के प्रकार से संबंधित ही ये विकासात्मक प्रश्न है, तो वो आप पॉइंट यहाँ भी डाल सकते हैं, यहाँ भी मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ आपने प्रकारों के बारे में एक्सप्लेन कर दिया, बच्चों ने ध्यान से सुना। इसी को आपने ब्लैक बोर्ड समरी के रूप में शो कर दिया, पॉइंट्स के रूप में, क्योंकि ब्लैक बोर्ड पे ज़्यादा कुछ लिखना नहीं होता है, ठीक है। तो आपने कैसे शो कर दिया, पॉइंट्स के रूप में दिखा दिया कि ऐसे है। आप चाहें तो ब्लैक रोलर बोर्ड पे भी लिख के ले जा सकते हैं, ठीक है। रोलर बोर्ड पे लिखने से एक फ़ायदा है कि आपको याद रहेगा कि अगला पॉइंट, टीचिंग पॉइंट आपका क्या है, क्या पढ़ाना है आपको, ठीक है, अपने लेसन प्लान में सीक्वेंस में क्या आ रहा है। और दूसरा आपका टाइम भी बचेगा लिखने से, ठीक। ये टॉपिक ख़त्म हुआ तो आपने यहाँ दो मूल्यांकन प्रश्न कर लिए, मैंने आपको बताया टीचिंग पॉइंट खत्म होने के बाद में आप मूल्यांकन प्रश्न कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट के लिए आपने विकासात्मक प्रश्न किए, बच्चों ने आंसर किया, प्रश्नोत्तर विधि से आपने ये काम किया है, है ना, प्रश्न पूछे हैं। अगला, ये कार्य के आधार पर बांटे गए हैं प्रकार, ठीक है। आपने अध्यापक कथन में या छात्र अध्यापक कथन में, लड़की है तो छात्र अध्यापिका लिखिएगा, ठीक। आप आपने यहाँ पे बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया, छात्र ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं। फिर से आपने ब्लैक बोर्ड समरी में ये आपने पॉइंट्स में वन टू थ्री फोर करके इनके प्रकार बता दिए, ठीक है। यहाँ ही पिक्चर शो कर दिया। नेक्स्ट पॉइंट के लिए आपने विकासात्मक प्रश्न किया, बच्चों बच्चे आंसर कर रहे हैं, प्रश्नोत्तर विधि है, ठीक है।
और नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है, एक सेकेंड, अच्छा यहाँ इन्होंने लिखा नहीं है, शायद भूल गए हैं। यहाँ ये जो टीचिंग पॉइंट है ये आपका रहने वाला है कंप्यूटर के कार्य, ठीक है, या फिर उपयोग, आप कहाँ कहाँ इसका उपयोग करते हैं इसके बारे में बता रहे हैं, ठीक है। तो उससे संबंधित आपने कुछ प्रश्न किए, बच्चों ने आंसर किया और फिर अध्यापक कथन में आपने बता दिया कि आप कहाँ कहाँ इनका इस्तेमाल करते हैं, कहाँ उपयोग करते हैं, ठीक है। छात्र ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं, व्याख्यान विधि है। मूल्यांकन प्रश्न में आपने फिर से बच्चों को जानकारी पता करने के लिए पूछ लिया, ठीक है। और लास्ट में आपका आता है गृह कार्य। आपको बच्चों को होमवर्क देना होता है, तो आपने यहाँ गृह कार्य में चार प्रश्न दे दिए, बच्चों ने वो अपने नोटबुक में लिख लिया, ठीक है। ये लेसन प्लान यहाँ ख़त्म हो गया। आई होप आपके समझ में आया होगा। तो मैं जितने प्रोवाइड करवा पा रही हूँ, आई थिंक लगभग मेरे पास में जो अरेंज हो पाए हैं वो टेन लेसन प्लान हैं, दस, बाकी के दस आपको खुद बनाने पड़ेंगे। तो ध्यान से वीडियो को सुनिए, पूरा ध्यान दीजिए, कोई भी कन्फ्यूजन है तो वो पूछ सकते हैं, क्योंकि आप खुद से जब तक नहीं बनाएंगे पूरा काम नहीं होने वाला है, क्योंकि मैं सिर्फ आपको टेन लेसन प्लान ही प्रोवाइड करा सकती हूँ। तो आप अच्छे से समझ लीजिए कैसे कैसे है, फिर आप अपने आप बनाइए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.